करेक्टर की बोड़ी का जो ग्रूप होगा या रखना वो हमेशा ओरीजन पर होना जी ओरीजन मतलब जीरो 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 दैन उसके बाद इसको एक न्यू लेयर में दालना लेयर का कोई नाम दो और यहां से टी करेंग ती यह लगानी है तर फालन्स प्राद बैसे करने से क्या होगा वा है इसके उन्दर की चीज्टीश्हें साफ दिख pie करी है उता के हम बाद्स असानी से लगा अब हमें बॉन्स लगाने बॉन्स है रिगिंग डिपार्टमेंट में मिलेगी स्केल्टन में क्रियेट जॉइंट पहले यहां से लोगे हिप बॉन हिप के लिए लोगे कि लिए रिए रिगर्स यह दोम से क्या होता है बीच में पूल की मुड़ेगा तो फटे का नहीं अव्यूल कtak जा कि देखो एंकल यहां नहीं होता है एंकल यहां होता है तो यहां पर एंकल लेना इसको यहां रख दो अब देखो कि हमें रोटेट करवाना है कि ऐसे जा रहा है तो रोटेट करवाने के लिए क्या करना है हमें इसका जैड एक्स करना है पर मैंने आपको मना किया था है यहां से चेड़ नहीं रोटेशन तो हमें चेड़ना है जोइंट और इंट से इसको यह एक्सिस ऐसे कंट्रोल के साथ स्लाइडर के अंदर ट्रैक करोगे तो वैल्यू अपने आप बड़ेगी और घटेगी अगर किसी बोन को एडिट करना है तो प्रेस डी और दैन एडिट अगर आप दरेट किसी बोन को इदर ले आ रहे हैं तो नीचे की हिरार्की भी जा रही है तो प्रेस डी अगर आपको खाली बोन ले आनी नीचे की हिरार्की नहीं ले जानी डी फोर बोन एडिट सब की रोटेशन मेक शूर जीरो होनी चाहिए दैन उसके बाद सारी बोन सेलेट करने के लिए आइ औरहली चॉयंट सेलेक्ट किया डिसपले में जाना ट्रांस पर पल इस लौकल रोटेशन एकसिस का उann करा दूows एकड़ से जा्पर एक्दमसे जाड़ हो गया एक्सस अलग-लग हो गया आप सब के एकसेस एक करने के लिए एक काम कर सकते में सब को shift P कर दो और देन फिर सब के joint orient 0 0 0 कर दो कि सब के एक्सिस सेम हो जाए एक तो यह तरीका है कि दूसरा तरीका है joint में जाके और इंट जेको सब के एक्सिस सेम हो गए एक तो यह तरीका है आप आप वापिस पी कर दूँ कि दूसरा तरीका अगर आपको सब के एक्सिस सेम करने स्केल्टन में जाना orient आप यहां से एक्सिस डिफाइन कर सकते हूं यह तो सब के एक साथ चेंज हो गए माल लो आपको प्राइमरी प्राइमरी मीन्स जिस पे रोटेशन होगी य प्राइमरी अभी आपको चेंज करना है प्राइमरी एक्स करना है तो देखो एक्स प्राइमरी होगी अब यह भी चेंज कर सकते हैं अपने अकोडिंग अभी तो हम कर चुके हैं तो लीविट सबका वापिस आफ कर दो डिस्पले हमारी बॉंस लग गी बॉंस की नेमिंग करना चरूरी है क्योंकि स्किनिंग में आगे चलके धिक्कत होगी नहीं तो लेफ्ट अंडर स्कोर थाइट अंडर स्कोर जेटी जेटी फोर जॉइंट डाल देना है निटू कर दो तैन अंकल देन बॉल देन टू ये तो सब के आगे लल लगा है क्यों लेफ्ट जॉइंट ठीक है मैं चाहता हूं इसकी कोपी आजए और अपने अप लगी जेगा आ राजए राइट जॉइंट ठीक है तो इसके लिए क्या दन्न है आपको नहीं बेटर को टू स्कैल्टन मिरर जोइंट मिरर जोइंट में अब क्या करना मिरर में मिरर में ओन करो वाई जेट हम वाई जेट ओन करो यहां से और जहां लेफ्ट लिखाव है उसको सर्च मारके राइट आजए उपर लिखो एल नीचे लिखो आर एंड मिरर अब देखो कि सब के आगे आर लिखावार है अब देखो सेलेट किया गोटू स्कैल्टन मिरर जोइंट वाई जेट उन कर देना क्योंकि फ्रेंट भी उसे रिक कर रहे हैं वाई जेट प्रेंट भी उनके लिए होता है जैन सर्च फॉर में डालना एल और रिप्लेस विद में डालना आर मिरर तो जहां पर भी एल एल लिखा था ना मिरर करके उसने एल की जेगे आर कर दी है बहुत अच्छा टूल हम आया का यह अपने आप लेफ्ट को राइट कर देगा अब इस हिरारकी को पैरों की हिरारकी को पूरा करने के लिए बीच में खाली एक जोइंट लगा दो कि इन दोनों बॉन्स को इसका चाइड बना दो अब अब देखो पैरों की हिरारकी आपकी बन गई कि उसके बाद अब स्प्लाइन की स्प्लाइन के लिए लेना जॉइंट्स स्पाइन को स्पाइन की शेप में लेकी जाना चैस्ट वाली बॉन थोड़ी बड़ी होगी दैन नैक दैन एक इयर पर देना क्योंकि यहां से जोइंट्स जॉइगा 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 जोगो चैस्ट वाली बहुन बढ़ी होनी चाहिए यहां तक नक तक अब इसके को भी नेमिंग करूं Spine 1, इसको नाम देड़ा पल्विस इसमें लेफ्ट राइट में लगाना क्योंकि इसमें लेफ्ट राइट कोई चक्तर ही नहीं होता तो नाम देड़ा है अब जॉकट के लिए यहां से यहां तक इस वाली बोन को इसका चैल्ड बना दो समझ आ रहे हैं यहां थोड़ा सा आपको समझना पड़ेगा नॉर्मली इसको इसका चैल्ड बनाते हैं है न हम पर उल्टा करना इसको इसका चैल्ड बनाना उपर की रार की उल्टी नीचे की रार की उल्टी अपोजिट देखो इसको स्लेट किया इसको यह नहीं करना है पहल पेल्विस यान स्पाइन यह गरना है ताकि नीचे वाला ना इंडिविज्वल हो जाए अलग हो जाए और उपर वाला अलग हो जाए अब हैंड अब हमेंग हो जुएंट्स जोइंट्स कि वे लिए आगरा है जाए हो टॉएंस के बहुति आना अगरा ओसिल में जिए वीन टामर है हो बाल जुएंट्स कि में तॉप युँ हाम जंसी पूच्यों अगरा है और एक्सिस का ग्यान रखना सही आ रहा है नेमिंग जरूरी होनी चाहिए लेफ्ट लेविकल जोईंट अब इसको इसका चाहिए और मिरर करा दो मिरर तब कराना जब फिंगर बनाओ तो क्या करो आज इतनी जोईंट्स बनाओ फिर हम नेक्स सेशन में आगे करेंगे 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 घा करेंगे